अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, सारे बच्चों। आज हम जियो क्लास सिक्स दूसरा चैप्टर उसको स्टार्ट करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम इसकी मेन हेडिंग्स पढ़ लेते हैं कि इसमें हमारे लर्निंग आउटकम्स क्या हैं। यानी इस चैप्टर को पढ़ने के बाद कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनके बारे में हमें मालूम हो जाएगा, हमें इल्म हासिल हो जाएगा। इससे पहले चैप्टर वन हम पूरी डिटेल के साथ डिस्कस कर चुके हैं। वो अगर आपको चाहिए या आप उसको देखना चाहते हैं या उसके लिए आपको रहनुमाई चाहिए तो इसी प्ले लिस्ट के अंदर टॉपिक वाइज वो सारी चीज़ें मौजूद हैं। तो आगाज़ करते हैं। सबसे पहले आफ्टर स्टडिंग दिस चैप्टर इसको पढ़ने के बाद students will be able to आप इस काबिल हो जाएँगे कि recognise globe as a model of earth आपको समझ आ जाएगी कि ग्लोब पूरी ज़मीन का नक्शा किस तरह से पेश करता है। Define a map and state its importance आप किसी को दूसरे को बता सकें कि मैप क्या होता है और इसकी क्या अहमियत है। Identify the cardinal points on a given map and different types of north इसमें आप नक्शे के मुख्तलिफ़ खसूसियात और इसकी सिमतों के बारे में समझ सकते हैं और फिर समझ के दूसरों को बता सकते हैं। Identify directions with reference to a specific location on a map. अब जब आपको सिमतों की समझ आ जाएगी तो आप इस काबिल हो जाएँगे कि आप नक्शे के ऊपर सिमत के हिसाब से चीज़ों को आसानी से और जल्दी ढूंढ सकें। Explain the concept of scale and its types. आपको समझ आ जाएगी कि एक ग्लोब के ऊपर या एक मैप के ऊपर स्केल की क्या अहमियत होती है या जो हमारा डिस्टेंस है उसको मेजर करने में जो स्केल हमें गाइड करता है उसको हमने कैसे फॉलो करना है। Measure the distance between two points on a map using a map scale. फिर उसी मैप स्केल के थ्रू हम पता कर सकते हैं, अंदाज़ा कर सकते हैं कि एक पॉइंट से लेके दूसरे पॉइंट तक अंदाज़न कितना वक्फा हो सकता है। वैसे इसका बेहतर इस्तेमाल अगर आप गूगल मैप्स को यूज़ कर लें तो वो आपके साथ बहुत ज़्यादा आपको हेल्प करता है और बड़ा इजी टू यूज़ है। लेकिन अगर आपने डॉक्यूमेंट्स में इस चीज़ को पढ़ना हो तो उसके लिए आपको ये चैप्टर बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। इसके बाद डिफाइन लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड आप बता सकते हैं कि हम ज़मीन को लंबाई के हिसाब से या चौड़ाई के हिसाब से कैसे समझ सकते हैं। Identify important latitudes and longitudes. अब ये जो आपने तूलो अर्ज़ या लंबाई चौड़ाई पढ़ी है, इसकी अहमियत क्या है, इसको पढ़ना क्यों ज़रूरी है, आपको इस सारी चीज़ की तफसील से समझा दिया जाएगा। Find the location of a place on a map using latitudes and longitudes. इस तूल और अर्ज़ इस लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड को इस्तेमाल करके आप कैसे किसी चीज़ को नक्शे के ऊपर तलाश कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे हम पढ़ते आए हैं कि पाकिस्तान का तूल बल्द इतना है और अर्ज़ बल्द इतना है तो वो लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड ही है। उसकी मदद से हम नक्शे के ऊपर इसकी लोकेशन को आसानी से कैसे ढूंढ सकते हैं। Calculate the time difference between two places with the help of longitude. तो हमने आज तक ये तो देखा कि हमारे यहाँ क्या टाइम हुआ है, लेकिन हमारे वो रिश्तेदार जो दूसरे मुल्कों में रहते हैं, हमारे यहाँ अगर दिन के बारह बजे हैं तो उनके यहाँ दिन के बारह नहीं होते। उनका टाइम या तो हमसे थोड़ा आगे होता है या पीछे होता है। तो वो क्यों होता है, ये भी आपको इस चैप्टर को पढ़ने के बाद थोड़ा अंदाज़ा हो जाएगा। Recognize different types of map symbols on a map. Map के ऊपर कुछ Symbols होते हैं जो मैप के ऊपर मौजूद मुख्तलिफ़ जगहों के बारे में इंडिकेट करते हैं, जैसे हॉस्पिटल है, स्कूल है, रोड है, रेलवे स्टेशन हैं। इन चीज़ों के मखसूस अलामात होती हैं, Symbols होते हैं, उनको देख के आप कैसे चीज़ों को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ढूंढ सकते हैं। लिस्ट द Symbols, आप इन Symbols की पूरी लिस्ट पढ़ेंगे जो अब जब भी मैप को देखेंगे उसमें आपको हेल्प आउट करेंगे। Identify the physical and man-made features on a map with the help of conventional signs. इसके अलावा जो कुदरती तौर पे ज़मीन की साख्त है, जैसे ज़मीन बनी हुई है, वो सारी चीज़ें और ऐसी चीज़ें जो इंसान ने ज़मीन के ऊपर बड़ी बड़ी बनाई हैं, उन सबको के बारे में भी आपको साइंस पढ़ाए जाएंगे, इसमें दे समझाए जाएंगे, जो ऑनवर्ड्स आपको मैप को समझने में या इसको फॉलो करने में हेल्प आउट करेंगे। Describe the utility of a map and atlas in everyday life. हम मैप या एटलस जो कि मैप की ही एक किस्म है, इसको कैसे हम अपनी आम ज़िंदगी में इस्तेमाल कर सकते हैं या ये हमारे लिए कैसे मुफीद हो सकता है। ये वो सारे टॉपिक्स हैं जो हम इस चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे और उम्मीद है कि ये चैप्टर हमारे लिए बड़ा मज़ेदार होगा। तो अगर आप चाहते हैं कि आप इस सीरीज से जुड़े रहें, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और दोस्तों के साथ शेयर कर दें। अपना और अपने चैनल का बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।